हेलो दोस्तों, सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम पूरी बनाएँगे, बिल्कुल मुलायम और fooli-fooli पूरी। आप चाहे चार दिन रखेंगे तब भी वैसे ही रहेगी। तो फ्रेंड्स, मैंने आधा किलो लगभग आटा ले लिया है। आपके घर में जितने लोग हैं आप उस हिसाब से लीजिएगा। बस इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा अजवाइन क्रश करके डालेंगे और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से बनाइएगा पूरी, आपकी पूरी बिल्कुल ही मुलायम बनेगी और एकदम fooli-fooli बनेगी। तो जो मेरे भाई बहन नहीं बना पाते, पहली बार बना रहे हैं या फिर स्टूडेंट है, उनके लिए बहुत आसान है। तो चलिए, तो हम इसमें तेल डाल देंगे लगभग दो चम्मच। तो रिफाइंड ऑयल है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बस फ्रेंड्स, इसको अच्छे से मिक्स मिक्स कर लेना आप। देखिए, ऐसे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा हल्के हाथों से इसका जो गुठलियाँ इसको हटाना है। बस अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटे जैसा गूंद लेंगे, जैसा हम आटा अपना डेली का गूंदते हैं, बस वैसा ही। तो फ्रेंड्स, थोड़ा थोड़ा ही पानी डालिएगा, नहीं एक बार में डाल दें, आप आटा ही गीला कर लेंगे तो फिर कैसे होगा, तो फिर आपका आटा फिर से डालना पड़ेगा। तो देखिए, हम बिल्कुल ऐसे ही गूँथ लेंगे। हम बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स आटा को गूंदते नहीं हैं, बस हम इसको इतना करते हैं कि इसको मिक्स करके हम रख देते हैं दस मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा रही हूँ, मैं बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करती आटे में। फ्रेंड्स, मेरा घर का आटा है, मैं खुद पिसवाती हूँ उसको, मुझे मार्केट का आटा पसंद नहीं है, तो मैंने दस मिनट के लिए रख दिया था रेस्ट करने के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, आटा आप थोड़ा सा बस इसको गूंद देंगे हल्का सा, तो बिल्कुल ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो दस मिनट के लिए आप रेस्ट करने के लिए ज़रूर रखिएगा। बस छोटी छोटी लोई बनाइएगा। तो फ्रेंड्स, मेरा एक पूरी छोटी सी जो बना करके चढ़ाई जाती है, सबसे पहले निकाल दी जाती है एक तरफ से, तो मैं उसको करूँगी पहले। तो आपको जितनी छोटी बड़ी पूरी करना हो आप उतना करना हो, बहुत ज़्यादा पतला मत बेलिएगा फ्रेंड्स, पूरी को हल्का मोटा ही बेला जाता है। आप बिल्कुल ही पतला कर देते हैं तभी आपकी पूरियाँ जो है चिपटी चिपटी अजीब सी हो जाती हैं, वैसा आपको नहीं बेलना है। तो आपको हम बेल के दिखा देते हैं, देखिए इतना मोटा रखना है। और फ्रेंड्स, हम चढ़ाने के लिए उसको सबसे पहले वाली पूरी मैंने बनाया था और सेकंड वाली मैंने बनाया खाने के लिए। तो देखिए इतना मोटा मैंने किया हुआ है। ऐसे अपनी सारी पूरियाँ बेल लेंगे दोस्तों हम, जितना आपको खाना हो उतना बना लीजिएगा आप। फ्रेंड्स, सबसे ज़रूरी बात होती है कि हमें तेल कितना गर्म करना। तो फ्रेंड्स, तेल हमें देख देखिए बिल्कुल हाई फ्लेम पे करना है और गर्म रखना है तेल को। अगर फ्रेंड्स तेल कम हुआ रहेगा तो आपकी पूरी जो है तेल को सोख लेगी। तो ये मेरी पहली पूरी थी ना, मैंने इसको चढ़ा दिया है। वैसे अपनी सारी पूरियाँ निकाल लेंगे। तेल को करिएगा गरम काफ़ी। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे करिएगा कि आपकी पूरी तैरने लगे, ये नहीं कि बैठ जाए नीचे जाकर। देखिए फ्रेंड्स, मेरी एक भी पूरी ऐसी नहीं है जो ना फूले। बस फ्रेंड, अपनी हम सारी पूरियाँ ऐसे ही बनाएंगे। और गैस को हमने हाई फ्लेम पे ही किया है। अगर आपके कढ़ाई जलने लगे तो आप मीडियम फ्लेम पे कर लीजिएगा, बाकी गैस को स्लो नहीं करना है जब तक हम पूरी बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, बस पूरी डालिए, आप तैरने लगे, बस हल्का सा प्रेस कर दीजिए बीच में, बस हमारी पूरियाँ बनकर रेडी हैं। तो फ्रेंड्स, अगर पसंद आए वीडियो थोड़ा सा भी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शेयर नहीं करते तब भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।